नमस्कार भैया बहनों, आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। कक्षा नौ, विषय हिंदी, पद्य भाग, पाठ तीन, रसखान, वीडियो भाग दो। पीछे हमने वीडियो क्रमांक एक रसखान पाठ का देखा था और उसमें हमने प्रथम पद का तथा लेखक कवि परिचय का अध्ययन किया था। आज हम सब दूसरा पद रसखान का पढ़ेंगे। या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहूँ पुर को तजी डारो, आठों सिद्धि नौ नवो निधि के सुख नंद की गाय चराई बिसारो। रसखान कबो इन आखिन सो ब्रज के वन बाग तड़ाग निहारो। कोटिक एकल धोत के धाम करील के कुंजन ऊपर वारो। ये कृष्ण का चित्र, पास में लकड़ी और कंबल, सिर पर मोर पंख, शब्दार्थ या इस लकुटी लकड़ी अरु और कामरिया कंबल तीहूं पुर तीनों तीहूं पुर तीनों लोक जिसमें पाताल पृथ्वी स्वर्ग हो। तजी त्यागना बिसारो भुला दूँ या छोड़ दूँ। तड़ाग तालाब कंबो कब निहारो देख लूँ। कोटिक करोड़ों कल धोत सोना धाम महल या घर। करील एक कांटेदार पौधा जिसको केर की झाड़ी भी कह सकते हैं। वारो न्योछावर कर दूँ। या लकुटी अरु कामरिया पर राज तीहूं पुर को तजी डारो। ये जो प्रथम पंक्ति है, इस पद में श्री कृष्ण का, श्री रसखान का श्री कृष्ण के प्रति अगाध प्रेम प्रकट हुआ है। यानी रसखान जी इतना प्रेम प्रकट होता है। रसखान जी कहते हैं कि यदि मुझे श्री कृष्ण की लाठी और कंबल कंबल मिल जाए तो तीहूपुर को तजी डारो। तीन प्रकार का जो राज्य है, जिसमें पाताल, पृथ्वी, स्वर्ग, उसको मैं त्याग कर सकता हूँ, छोड़ सकता हूँ। उसके बाद दूसरी पंक्ति आती है, आठों सिद्धि नौ निधि को सुख नंद की गाय चराई बिसारो। इसमें कवि कहते हैं कि वे नंद की गाय यदि चराने को मिल जाए, आठों सिद्धियाँ नौ निधि, उसका त्याग करने के लिए हमेशा तत्पर रहेंगी। तीसरी पंक्ति, रसखान कबो इन आखिन सो ब्रज के वन बाग तड़ाग निहारो। यदि मुझे रसखान जी कहते हैं कि मुझे ब्रज क्षेत्र के वन तालाब अपनी आँखों से देखने को मिल जाए और कंटीली करील के कुंजन ऊपर वारो, कंटीली झाड़ी पर यदि मुझे विचरण करने का कहे तो मैं कोटि के कलदो करोड़ों जो सोने की महल है उसको भी मैं अपने न्योछावर कर सकता हूँ, त्याग कर सकता हूँ। ये दूसरे पद का अर्थ है। तीसरा है, मोर पखा सिर ऊपर राखियो, गुंज की माल गरे पही रोगी, ओढ़ी पीतम्बर ले लकुटी, बन गोधन ग्वारणी संग फिरोंगी, भाव तो वो ही मेरो रसखानी सो तेरो कहे सब स्वांग करूँगी, या मुरली मुरलीधर की अधरा अधरान धरी अधरा न धरूँगी। इस पद में श्री कृष्ण के प्रति प्रेम भक्ति रखने वाली गोपी अपनी सखी से, इस पद में श्री कृष्ण के प्रति प्रेम भक्ति रखने वाली गोपी अपनी सखी से कहती है। ये श्री कृष्ण का चित्र है, मुंह पर मुरली है, सिर पर मुकुट है। गोपी सखी से कहती है कि मैं प्रिय श्री कृष्ण की प्रत्येक छवि को अपने शरीर पर धारण करना चाहती हूँ। कौन कौन सी छवि अपने सिर पर धारण करना चाहती है? कवि के द्वारा रचित इन पंक्तियों में कृष्ण के अतुलनीय सौंदर्य के प्रति गोपियों के प्रेम का चित्रण हुआ है। इसमें गोपियाँ कृष्ण का रूप धारण कर लेने की चाह से भरी हुई है, ताकि वे सभी कृष्ण से सभी पृथक नहीं हो सके। गोपियाँ कृष्ण के लिए सिर के ऊपर मोर पंख का मुकुट सबसे पहले धारण करना चाहती है। सिर पर मोर पंख का मुकुट तथा गुंजों की माला रत्ती जिसको बोलते हैं। गुंजों की माला भी अपने गले में पहनना चाहती है गोपियाँ। गोपियाँ पीला वस्त्र धारण करना चाहती है। उसके बाद वन में गायों और ग्वालों के साथ साथ भ्रमण करने को भी तैयार है। गोपियाँ श्री कृष्ण के लिए हर स्वांग यानी रूप हरूप करने, रचने के लिए तत्पर हैं, पर वे मुरलीधर अर्थात कृष्ण के होठों से लगी बांसुरी को अपने होठों से लगाने को इच्छुक नहीं है, क्योंकि वह मुरली तो उसके लिए सौतन के समान है, इसलिए वह मुरली को अपने होठों पर नहीं लगाना चाहती। बाकी जितने भी प्रकार के रूप है, गोपियाँ उसको अपने शरीर पर धारण करना चाहती है, लेकिन जो मुरली है उसको एक सौतन के समान बताया है। इस पाठ में प्रश्न है वो करने आपको। प्रस्तुत रसखान के दोनों पद लिखिए, दोनों पद ऊपर जो दिए हुए लिखने हैं आपको, पीडीएफ में फाइल में भी उपस्थित है। कवि किसकी लाठी और कंबल पर तीनों लोगों का राज्य न्यौछावर करने को तैयार है और क्यों? कवि का ब्रज के वन, बाग और तालाब को निहारने के पीछे क्या कारण है? सखी ने गोपी से कृष्ण का कैसा रूप धारण करने का आग्रह किया था? अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। धन्यवाद।